अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ दो तरह की chana chatrecipe. एक स्ट्रीट स्टाइल बनाऊँगी और एक मसाला चाट बनाऊँगी, जो कि दोनों भी बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार होने वाली है। तो इस रेसिपी को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बहुत ही मज़ेदार सी चना चाट की रेसिपी, जिसके लिए मैंने दो कप चना ली हूँ। इसे मैंने ओवरनाइट या तो आपको चार से पाँच घंटा भिगो के रखना है और इसे वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद पानी में भिगोना है, जो इसका पानी है इसे फेंकना नहीं है। अब इसके बाद में मैं एक कुकर लूँगी, उसमें ये चना डालूँगी और जो इसके अंदर का पानी है मैं इसी पानी से इस, इसे बॉईल करने के लिए रखूँगी। मैंने दो कप चना भिगोने के लिए रखी थी, लेकिन ये भीगने के बाद इसके साइज़ थोड़ा बड़ा हो जाता है और ये फूल जाते हैं, इससे ये तीन कप के आसपास हो चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा नमक डालूँगी और इसमें ये दो आलू डालूँगी। इसमें पानी बहुत कम डालना है, ऊपर तक नहीं आना चाहिए। अब ये मैं बंद करके इसमें विसल लगा लूँगी। अब ये चना रेडी है, अच्छे से बॉईल हो चुका है। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जिनमें मैंने नमक, चाट मसाला, कुटी हुई लाल मिर्च है और मैं इसमें ज़ीरा पाउडर डालूँगी और ये थोड़ा काला नमक है, बिल्कुल कम कम थोड़े से नमक डालना है। और ये और ये कुटी हुई अक्खी धनिया है और ये बॉयल पोटैटो है जो हमने चने में डाले थे। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है, बहुत अच्छे से इसे मिक्स करना है। बहुत ही इजी और सिंपल सी रेसिपी है, बहुत झटपट बन के तैयार हो जाती है। अब इसमें थोड़ा लेमन ऐड करेंगे, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करिएगा। इसमें अच्छे से लेमन ऐड कर लेना है। अब मैं कुछ बारीक कटा हुआ टमाटर डालूँगी और प्याज है, हरा धनिया है और हरी मिर्च है। आप हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। अब इन सबको अच्छे से डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे सर्व कर लेना है। तो लीजिए, ये मेरी बहुत ही मज़ेदार सी और बहुत ही सिंपल और आसान सी मेरी chana chatrecipe बनके तैयार है। बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल है, आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। बहुत ही सिंपल और आसान सी रेसिपी है और बहुत ही हेल्दी है ये। इसमें बिल्कुल भी ऑयल वगैरह यूज़ नहीं हुआ है। लीजिए, मेरी chanachatrecipe street style बनके तैयार है। अब मैं सेकंड चना बनाना स्टार्ट करती हूँ, जिसके लिए मैंने थोड़ा सा एक पैन में ऑयल डाली हूँ। उसमें थोड़ा सा राई दाना डालूँगी और करी लीव्स डालूँगी और ये अक्खी लाल मिर्च है, इसे मैं तोड़ के डाल दूँगी। अब इसके बाद में कुछ मसाले ऐड करते हैं। सबसे पहले हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल से लो कर देना है और इसके बाद में मैंने ये हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर और तीखी लाल मिर्च है, ये ज़ीरा पाउडर है और अब मैं इसमें थोड़ा सा अक्खी धनिया डालूँगी, जो कि मैंने थोड़ा सा कूट ली थी। इसे बिल्कुल से लो फ्लेम पे करना है, नहीं तो हमारे मसाले जलने लग जाएँगे। और इसके बाद में इसमें थोड़ा सा मैं पानी ऐड करूँगी और ये मसालों को थोड़ा सा पका लूँगी ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। अब ये देखो इसमें बॉईल आने लग गया है, ये अच्छे से रेडी हो चुका है। और ये जो मैंने बॉईल किया हुआ चना था इसमें डाल दूँगी और नमक इसमें डालूँगी, थोड़ा चाट मसाला डालूँगी। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, इसका पानी अच्छे से सुखा लेना है। और ये मैं इमली का पानी इसमें डालूँगी। बहुत ही चटपटी सी मसालेदार चना चाट बन के तैयार है। अब इसे अच्छे से इसका पानी सुखा लेना है और इसे सर्व करना है। ये माशाल्लाह से अच्छे से रेडी हो चुका है। अब मैं इसे सर्व करूँगी, ऊपर से थोड़ा लेमन डालूँगी और कटी हुई प्याज डालूँगी मैं इसमें ऊपर से थोड़ी, और थोड़ा हरा धनिया डालूँगी। आप अपने हिसाब से सर्व करिए, आपको जो पसंद है। तो मेरी मसाला चना चाट बनके तैयार है। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए और मेरे चैनल पे न्यू हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक न्यू रेसिपी के साथ। फ़ी अमानिल्लाह।